Hi developers, welcome back to code step by step. मैं हूं anil sidhu और React Router 6.0 सीरीज के इस पार्ट में लोग बात करने वाले हैं कि 404 पेज कैसे बना सकते हैं या फिर उसकी जगह पे रीडायरेक्शन किस तरीके से लगा सकते हैं। 404 पेज का मतलब क्या है? मान लीजिए आप कोई ऐसा यूआरएल टाइप करते हो जो आपके एप्लीकेशन के अंदर नहीं एग्जिस्ट करता, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एबीसी, जो यूआरएल एग्जिस्ट नहीं करता, तो यहाँ पे हमें बताना पड़ेगा कि ये वाला राउट है ना आपने गलत डाला है, तो उसके लिए एक स्पेसिफिक पेज बना देंगे। जब भी हम लोग कोई भी गलत यूआरएल डाल दिया, A B C X Y Z hello वेलो जो भी मर्जी डाल दिया, तो वो वाला एक डिफॉल्ट पेज ओपन हो जाएगा, उसी को हम लोग बोलते हैं 404 पेज या फिर पेज नॉट फाउंड कंपोनेंट। और सेकंड बात, लेट्स से कि आपने यहाँ पे एबीसी कुछ भी डायरेक्ट लिख दिया, बट आप यहाँ पे पेज नहीं दिखाना चाहते हो, उसको होम पेज पे या फिर किसी स्पेसिफिक पेज के ऊपर React करना चाहते हो, वो किस तरीके से कर सकते हो मैं आपको वो भी बताऊंगा। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक कंपोनेंट बना लेता हूँ जिसका मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ पेज 404.js, और यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इंपोर्ट। इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली फंक्शन लिख देता हूँ। कुछ लोग मेरे से पूछते हैं कि आप ना ये कोड लिखते क्यों हो, आप कोड स्निप्ट वगैरह क्यों नहीं यूज़ करते हो। देखो इसका एक रीज़न है, जब हम लोग फ्रेशर होते हैं और डायरेक्टली कोड स्निप्ट वगैरह यूज़ करते हैं ना, ऑटोमेटिक कोड जनरेट करने वाले, उससे हमें कोड याद नहीं रहता, और फ्रेशर को हमेशा चाहिए कि वो खुद से अपने कोड को जितना हो उसके उतना बार लिखें, जिससे उनको कोड ना याद होने लग जाएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे रिटर्न करूँगा और यहाँ पे मैं एक डिव बना देता हूँ और डिव में मैं कुछ भी लिख देता हूँ, लेट्स से एक H one tag page 404 page ऐसे लिख देता हूँ, 404 पेज। आप इसको 404 पेज भी बोल सकते हो, एक ही बात है, कुछ डिफरेंस नहीं है। एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और यहाँ पे लिख देता हूँ पेज 404। सो अब हम लोग, मैं यहाँ पे जाता हूँ ऐप वाली फाइल के ऊपर एंड इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट, अच्छा इसको मैं इंपोर्ट करता हूँ, थोड़ी देर में इंपोर्ट करते हैं, अभी नहीं करते। सो, सबसे पहले मैं करना क्या पड़ेगा, एक यूआरएल बनाना पड़ेगा। यहाँ पे एक अलग से राउट लो, उसको पाथ दो उसको अलग से। मैं इसको पाथ देता हूँ यहाँ पे स्टार, और स्टार देने के ऊपर यहाँ पे कुछ भी टैग ओपन हो जाना चाहिए। अभी के लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एच वन और यहाँ पे डाल देता हूँ 404 पेज, और एक्स्ट्रा को मैं हटा देता हूँ यहाँ से, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, राइट। सो अब हम जाके देखते हैं कि ये परफेक्टली काम कर भी रहा कि नहीं कर रहा। मैं यहाँ पे डा, डाल देता हूँ हेलो, तो यहाँ पे 404 आ गया। अब मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एबीसी, तो एक डिफॉल्ट पेज ओपन हो रहा है, ग्रेट। अब ये हुआ कैसे, पहले इस चीज को समझो। जब हम लोग स्टार डाल देते हैं ना, इसका मतलब ये होता है कि जब कोई भी ऊपर वाला यूआरएल मैच नहीं हो रहा और कोई भी ऐसा, जैसे कि फर्स्ट वाला यूआरएल मैच नहीं हुआ, सेकंड वाला, कोई भी यूआरएल मैच नहीं हो रहा, तो बस ये वाला पेज ओपन कर दो, ठीक है, इस तरीके से। और हमें यहाँ पे कंपोनेंट किस तरीके से यूज करना है, सिंपल है, यहाँ पे लिखो हाँ अच्छा वो तक तुमने इंपोर्ट भी नहीं करा ना, चलो ऑटो इंपोर्ट भी हो जाता है, कोई खास बात नहीं है। यहाँ पे लिख देता हूँ पेज 404, जैसे मैं यहाँ पे लिखूंगा ये अपने आप ऊपर से इंपोर्ट हो गया। एंड अब मैं इसको क्लोज भी कर देता हूँ। ग्रेट, अब वापस आते हैं हम लोग यहाँ पे, स्टिल हमें सेम चीज़ दिख रही है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे कुछ और टेक्स्ट ऐड करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एक पी टैग, इसमें डाल देता हूँ this page is this URL is not present, या फिर जो भी आपको ठीक लगे अवेलेबल वगैरह जो भी आप लिखना चाहो वो लिख सकते हो। इसमें कुछ लिंक वगैरह डालना चाहो तो इसमें आप लिंक भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे लिंक ऐड कर देता हूँ और लिंक में हम लोग डाल देंगे टू, टू के अंदर हम लोग डाल देंगे रूट, और यहाँ पे लिख देता हूँ गो टू होम पेज। ठीक है, अब देखते हैं क्या दिख रहा है हमें। 404 होम पेज के ऊपर हम लोग जा सकते हैं। बट ये तो एक सही तरीका है, इससे आप अपने एक 404 बना लिया, अब आपने यहाँ पे गलती से डाल दिया ए बी सी। अब गलती से भी क्या, मान लीजिए कि नेव बार के अंदर आपने कुछ डायनेमिक या फिर स्टैटिक लिंक बना रखे हैं जो गलत बन गए, अब यहाँ पे आपने डाल दिया कॉन्टैक्ट अस। अब, अब मान लो कि कॉन्टैक्ट अस तो आप हमने बनाया नहीं अभी तक। अच्छा यहाँ पे टेक्स्ट भी चेंज करना है ना, क्या कर रहा हूँ मैं, कॉन्टैक्ट लिख दिया मैंने। अब मैं जैसे यहाँ पे कॉन्टैक्ट लिखूंगा इस तरीके से, तो आपको क्या दिखेगा यहाँ पे, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, यहाँ पे 404 पेज दिख गया। तो इस तरीके से आप बना सकते हो। अब आप चाहते हो कि यार नहीं, मैं ना इनके ऊपर React करवाना चाहता हूँ, इस तरीके से लिखना नहीं चाहता, मैं इसको डायरेक्टली चाहता हूँ कि होम पेज के ऊपर चला जाए। तो उसके लिए मैं इस कोड को कमेंट कर देता हूँ, बिकॉज ये कोड मैं आपको, अ, गिटहब के ऊपर प्रोवाइड भी कराऊंगा। सो यहाँ पे ना आप एक इंपोर्ट कर लो नेविगेट। अब इस नेविगेट को डायरेक्टली यहाँ पे यूज कर दो और इसके अंदर देना होता है आपको जस्ट टू, इसमें टू दे दो जहाँ पे आपको नेविगेट करना है। मुझे होम के ऊपर नेविगेट करना है इस तरीके से, ठीक है। और अब मैं यहाँ पे आता हूँ, जैसे कि ये वाला पेज है, अब मैं कॉन्टैक्ट के ऊपर जाऊंगा ना, इसको अपने आप ही होम के ऊपर React कर देगा, या फिर मैं कुछ भी ए बी सी कुछ भी लिखूंगा तो इसको अपने आप ही होम पेज के ऊपर React कर देगा। That's all for this part. कुछ कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much for watching this video.